नमस्कार मित्रों, हम गोरखवाणी के पदों की व्याख्या देख रहे थे, जिसके संपादक पीतम्बर दत्त बड़थवाल हैं, जो शब्दी के कुछ पद पाठ्यक्रम में लगे हुए हैं। तो कल हमने पांच पद देखे थे। पीतम्बर दत्त बड़थवाल के जीवन परिचय और साहित्यिक परिचय के बारे में देखा था। साथ ही हमने नाथ संप्रदाय से संबंधित गोरखनाथ का समय और गोरखनाथ से संबंधित मिश्र बंधुओं ने प्रथम हिंदी गद्य लेखक कहा और आचार्य रामचंद्र शुक्ल और श्याम सुंदर दास के जो कथन थे उनको हमने देखा था। आज हम शब्दी के पद संख्या बारह से आगे व्याख्या को देखेंगे। तो आइए देखते हैं शब्दी के पद। देखिए, ये बारहवां पद है, कुछ छोड़ छोड़ करके पद लगे हुए हैं पाठ्यक्रम में। शारम सारम गहर गंभीरम गगन उछलिया नादम, मानिक पाया फेर लुकाया झूठा वाद विवादम। देखिए, यहाँ पर इसमें जो योगी साधक होता है, साधक जो षट चक्र हैं शरीर में, सबसे नीचे जो मूलाधार है, कुंडलिनी कुंडलिनी को जागृत करके मूलाधार से होती हुई स्वाधिष्ठान मणि चक्र और फिर जाकर ऊपर जो आकाश मंडल है, सहस्त्रार चक्र है, उसमें जब साधक की स्थिति हो जाती है तो परम तत्व की प्राप्ति हो जाती है और वहाँ पर एक संगीत सुनाई देता है जिसे अनहद नाद कहते हैं। तो उसी स्थिति में साधक का आत्मा का उस परम तत्व से मिलन हो जाता है, अद्वैत स्थापित हो जाता है और यही योग की चरम स्थिति है और ये साधना के द्वारा, योग के द्वारा संभव है। तो इसमें भी गोरखनाथ उसी गगन की बात कर रहे हैं। गगन यानी आकाश मंडल। जब योगी साधना के द्वारा कुंडलिनी को जागृत कर लेता है तो उसकी स्थिति जब आकाश मंडल में सहस्त्रार चक्र में होती है तो नादम, नादम यानी अनहद नाद, वहाँ पर एक अनहद नाद की ध्वनि उछलिया माने गूंजती है, सुनाई देती है। तो जब साधक अपनी कुंडलिनी को जागृत कर लेता है और ब्रह्म रंध्र या सहस्त्रार चक्र में उसकी स्थिति हो जाती है, तो वहाँ पर पहुँच करके उस गगन मंडल में, आकाश मंडल में एक अनहद नाद की ध्वनि सुनाई देती है और यह अनहद नाद ही योगियों का सबसे सारों का सार है और गहर गंभीर गंभीरतम है। यही गंभीर से गंभीर स्थिति है और यही योगियों के लिए, व्यक्तियों के लिए, मनुष्य के लिए सारों का सार है। मानिक पाया फेर लुकाया झूठा बाद विवादम। और जब साधक उस परम ब्रह्म रूपी माणिक, परम ब्रह्म रूपी माणिक को पा लेता है, यानी उससे साक्षात्कार कर लेता है, तो फिर वह उस स्थिति को स्वानुभूत करता है और जो स्थिति है परम ब्रह्म से तादात्म्य की, उस स्थिति का वाणी से बखान नहीं किया जा सकता, वह अवर्णनीय है। तो वह अनुभूत है, स्वानुभूत है। जो व्यक्ति साधना करता है उसको वह अनहद नाद सुनाई देता है और वह उसका बखान नहीं कर सकता। फिर लुकाया, लुकाया माने छिपना। यह स्थिति संसार के लिए छिपी हुई रहती है, गुप्त रहती है, लेकिन उसको वह माणिक रूपी परम ब्रह्म से साक्षात्कार की स्थिति को वह साधक स्वानुभूति करता है। फिर लुकाया यानी संसार को से वह स्थिति छिपी रहती है, संसार के सामने उसका वर्णन नहीं कर सकता। और जब ऐसी स्थिति को साधक प्राप्त कर लेता है तो सारे संसार के जो वाद विवाद हैं वह उसे मिथ्या लगने लगते हैं, झूठे लगने लगते हैं। अर्थात जो संसार है, संसार के प्रति उसकी अनासक्ति हो जाती है। एक बार फिर देखें, देखिए गगन आकाश मंडल, जब साधक साधना के द्वारा उस आकाश मंडल में, गगन मंडल में जो सहस्त्रार चक्र है, सहस्त्रार चक्र की उच्च अवस्था की गति को प्राप्त कर लेता है तो उछलिया यानी ध्वनि सुनाई देती है। नादम माने अनहद नाद, उछलिया माने सुनाई देती है, तो वहाँ पर अनहद नाद की एक संगीत सुनाई देता है और यह संगीत ही साधक के लिए गहर, गहर माने गहरा और गंभीर माने भी गहराई होता है। तो यहाँ से वह स्थिति गहरे से गहरी है, गंभीर से गंभीर है, वही स्थिति साधक के लिए सबसे बड़ी साधना होती है और सारम सार वही सारों का सार है। और जब परम ब्रह्म स्वरूप माणक को साधक प्राप्त कर लेता है तो उसे स्वानुभूत कर लेता है, उसे वाणी के द्वारा आ, कहा नहीं जा सकता, उसे व्यक्त नहीं किया जा सकता, फिर लुकाया और वह दूसरे संसार के लिए लुप्त ही रहती है, छिपी रहती है, लुकी रहती है। और जब साधक इस स्थिति को प्राप्त कर लेता है तो फिर संसार से उसकी विरक्ति हो जाती है और संसार के सादे वाद विवाद उसे झूठे या मिथ्या प्रतीत होने लगते हैं। तो यहाँ पर देखिए उस साधक की जो अनहद नाद की स्थिति है उसको यहाँ पर सारों का सार कहा गया है। ये योग शब्दावली है। आगे देखें, उत्पत्त हिंदू जरना जोगी अकल परी मुसलमानी, ते राह चीनो हो काजी मूला ब्रह्म विष्णु महादेव मानी। देखिए यहाँ पर गोरखनाथ कह रहे हैं कि उत्पत्ति हिंदू, हम उत्पत्ति से हिंदू हैं, अर्थात जब व्यक्ति का जन्म होता है तो उसमें हिंदू मुस्लिम कोई भेद नहीं होता है, वह जन्म से हिंदू ही होता है। सनातन धर्म है, सबसे पुराना धर्म है और ये वह उत्पत्ति से वही हिंदू है। जरना, जरना कहते हैं वृद्धावस्था, जोगी, तो जरना का मतलब है वृद्धावस्था या अनुभव, इससे लाक्षणिक अर्थ ले सकते हैं वृद्धावस्था, जरा कहते हैं वृद्ध से, इससे लाक्षणिक अर्थ ले सकते हैं कि अनुभव। हम उत्पत्ति से यानी जन्म से हिंदू हैं और इस संसार में आकर के योग साधना के द्वारा शरीर की साधना करके हम अनुभव से योगी बन जाते हैं। अकल परी मुसलमानी, और उस बुद्धि से आ, मुसलमानी पीर बन जाते हैं। कहने का मतलब जो योग साधक हैं, योग साधक जो गुरु होते हैं वो गुरु शब्द का प्रयोग न करके पीर शब्द का ही प्रयोग करते हैं। तो इसलिए यहाँ पर गुण मुसलमान के नहीं हैं, यहाँ पर उस शब्द का जो बाह्य अर्थ है, शब्द का बाह्य अर्थ पीर है, और पीर का मतलब जो मुसलमानों के गुरु होते हैं उनको पीर कहते हैं। तो यहाँ पर उस बुद्धि से आ, मुसलमानी पीर हैं, लेकिन कर्म से नहीं। ते राह चीनो हो काजी मुल्ला, जो काजी मुल्ला होते हैं यानी मुसलमान हैं, जो जीव हत्या करते हैं, बकरे मुर्गों की हत्या करते हैं, वो उन्होंने मोहम्मद से सीखा है। ऐसा मानते हैं कि कुरान में लिखा हुआ है कि हत्या करना, जीव हत्या करना ये धर्म है हमारा। तो उन काजी मुल्लों को संबोधित करते हुए कह गोरखनाथ कहते हैं कि हे काजी मुल्लो, तुम जो जीव हत्या करते हो ये उचित मार्ग नहीं है। ये न ब्रह्मा का मार्ग था, न विष्णु का मार्ग था और न शिव का मार्ग था और न जिसे तुम मोहम्मद कहते हो मोहम्मद का मार्ग था। ते राह चीनो हो काजी मुल्ला, हे काजी मुल्ला उस राह चीनो, यानी चीनो माने जानना, उस राह को पहचानो या उस रास्ते पर चलो जिस रास्ते पर ब्रह्मा विष्णु महादेव, यानी जिस रास्ता को ब्रह्मा विष्णु और महेश ने भी माना है, उस रास्ते का अनुसरण करो। वह रास्ता कौन सा है कि जीव की हत्या न करना। ये ब्रह्मा विष्णु महेश इस कार्य के लिए किसी को सलाह नहीं देते और ऐसा कहीं लिखा नहीं है कि जीव हत्या करनी चाहिए, लेकिन काजी मुसलमान जीव हत्या करते हैं। तो उनको उद्बोधित करते हुए यहाँ पर गोरखनाथ कहते हैं कि हे काजी मुल्लो, उस रास्ते का अनुसरण करो जिस रास्ते पर ब्रह्मा विष्णु गए हैं, वही तुम्हारा रास्ता है। ये तुम जीव हत्या करते हो, ये जीव हत्या करना किसी भी प्रकार से न मुसलमान धर्म के लिए तर्कसंगत है और न हिंदू धर्म के लिए तर्कसंगत है। एक बार पुनः देखें, उत्पत्ति हिंदू, यानी गोरखनाथ कहते हैं कि उत्पत्ति यानी जन्म से हम हिंदू हैं, अनुभव से योगी बन गए और फिर आ, नाम से अकल से आ, मुसलमानी पीर पीर हैं। हे काजी मुल्लो, तुम उस राह को चीनो, यानी उस राह को जानो, उस राह का अनुसरण करो जिस राह का अनुसरण ब्रह्मा विष्णु महादेव ने किया है, अर्थात ब्रह्मा विष्णु और महादेव ने जिसको माना है, जिसका अनुसरण किया है, उसी रास्ते का अनुसरण करो। अगला पद देखें, मान्या शब्द चुकाया दंद, निहचय राजा भरतरी परिचय गोपीचंद, निहचय नरवे भय निर्दंद, परिचय जोगी परमानंद। देखिए यहाँ पर मान्या माने माना, शब्द शब्द माने गुरु की वाणी, चुकाया दंद, चुकाया माने छूटना, दंद माने द्वंद, सांसारिक संशय, निश्चय माने निश्चय। राजा भर्तरी जो योगी हो, हो गए थे, परिचय गोपीचंद, गोपीचंद भी योगी, परिचय माने परिचय या आत्म साक्षात्कार।
निहचय नरवय, निहचय माने वही निश्चय, नरवय माने नरपति राजा, निर्दंद निर्द्वंद द्वंद रहित, परिचय जोगी परमानंद। देखिए यहाँ पर गुरु की जो वाणी है, जो गुरु होता है योगी के लिए, उस गुरु की वाणी के महत्व को प्रतिपादित करते हुए यहाँ पर गोरखनाथ कहते हैं कि मान्या शब्द चुकाया दंड, जिन्होंने गुरु की वाणी को माना, शब्द माने जिन जिन्होंने शब्द को माना, यानी गुरु की वाणी का जिन्होंने अनुसरण किया, चुकाया दंड, उनके सारे जो सांसारिक द्वंद्व थे वह छूट गए, वह सांसारिक द्वंद्वों से मुक्त हो गया। निहचय राजा भरतरी, इसी निश्चय से राजा भरतरी योगी बने। किस निश्चय से? गुरु के वाणी के उपदेश से ही राजा भरतरी जो थे वो परम योगी बने। परिचय गोपीचंद, और इसी निश्चय से, कौन से निश्चय से? गुरु की वाणी के उपदेश से ही जो गोपीचंद थे, गोपीचंद ने परम ब्रह्म से परिचय किया या आत्म साक्षात्कार किया। निश्चय नरवय भय निर्द्वंद, और इसी निश्चय से अनेक नरपति, नरवय माने राजा नरपति, इस सांसारिक विषय वासनाओं से निर्द्वंद हो गए, द्वंद्व रहित हो गए। परिचय जोगी परमानंद, और उन्होंने उस परम ब्रह्म से परिचय करके पूर्ण परमानंद की प्राप्ति करके योगी की अवस्था को प्राप्त कर लिया। यानी जो साधक है, साधक के लिए जो सबसे बड़ी उसका उद्देश्य है, वह उद्देश्य है परम ब्रह्म से तादात्म्य स्थापित कर लेना, कुंडलिनी को जागृत करके सहस्त्रार चक्र की उच्चावस्था में पहुंचा देना, और फिर आत्मा और परमात्मा के बीच में अद्वैत स्थापित हो जाता है और फिर वह भगवत स्वरूप हो जाता है। यही साधक की उच्च स्थिति है। तो इसमें गोरखनाथ कह रहे हैं, दोबारा देखें, मान्या शब्द चुकाया दंड के जिन्होंने शब्द को माना, यानी गुरु की वाणी का को माना, अनुसरण किया, चुकाया दंड, उसके सारे जो द्वंद्व थे वो द्वंद्व से रहित हो गया, द्वंद्व उसके छूट गए, सांसारिक विषय वासनाओं से सांसारिक जो संशय थे वो सारे उसके मिट गए। निश्चय राजा भरतरी, इसी निश्चय से राजा भरतरी थे, राजा भरतरी योगी बने। और परिचय गोपीचंद, इसी निश्चय के द्वारा जो गोपीचंद थे वो भी ईश्वर से आत्म परिचय करके, ब्रह्म परिचय करके, आत्म साक्षात करके गोपीचंद भी योगी की अवस्था में पहुंच गए। निहचय नर निर्भय नर्वय भय निर्द्वंद, इसी निश्चय से अनेक राजा द्वंद्व से रहित हो गए और फिर वे परिचय करके उस परम ब्रह्म से साक्षात्कार करके पूर्ण परमानंद की स्थिति को प्राप्त हुए, प्राप्त करते हुए जोगी बन गए, योगी बन गए। ये यहाँ पर कहा गया है। देखें, अर्धे जाता ऊर्ध्वे धरे, काम दगद जे जोगी करे, तजे अलिंगन काटे माया, ताका विष्णु पसाले पाया। अब देखिए यहाँ पर गोरखनाथ कहते हैं अर्ध है, अर्ध माने अधय, अधय माने नीचे, और ऊर्ध्व है ऊर्ध्व, ऊर्ध्व माने ऊपर, दगद माने जलाना, नष्ट करना, जोगी करे, तजे अलिंगन, अलिंगन माने आलिंगन, स्पर्श, ताका, ताका माने उसका, विष्णु माने विष्णु भगवान, पसाले माने पखारना, पसाले यानी पखारे यानी पखारना, धोना। देखें, देखिए यहाँ पर जो शुक्र तत्व है, वह शुक्र तत्व उसका जो प्रवृत्ति है वह नीचे की तरफ गमन करता है। तो यहाँ पर उस शुक्र तत्व को ऊर्ध्वा अवस्था में ले जाने की तरफ संकेत करते हुए गोरखनाथ कह रहे हैं कि अर्ध जाता जो वीर्य है, जो शुक्राणु है, शरीर में खाने से रस रस मज्जा खून और फिर उससे वीर्य की उत्पत्ति होती है, शुक्राणु बनते हैं, तो वह उसकी जो प्रवृत्ति होती है अर्ध जाता, वह नीचे की तरफ जाता है। लेकिन जो योगी साधक होता है वो योगी साधक उसको का ऊर्ध्वगमन कर लेता है, ऊर्ध्व धरे यानी ऊपर की ओर उसको रख देता है, धरे माने रख देता है। यानी जो शुक्र है, जो कुंडलनी कहते हैं, जो मूलाधार है, उस मूलाधार में जो शुक्र होते हैं, शुक्र की स्थिति नीचे की तरफ होती है, लेकिन जो साधक होता है, साधक साधना के द्वारा कुंडलिनी को जागृत करके षट चक्रों का भेदन करता हुआ उस शुक्र तत्व को ऊपर की तरफ रख देता है, यानी उसका ऊर्ध्वगमन कर देता है, शुक्र तत्व का नीचे से ऊर्ध्वगमन कर देता है। जब ऐसी स्थिति हो जाती है साधक की, काम दगद, तो उसकी जो काम वासनाएं हैं जल जाती हैं, नष्ट हो जाती हैं। जे जोगी करे, जो योगी ऐसा करता है, कैसा करता है? जे जोगी, जे माने जो जोगी, जो जोगी शुक्र तत्व को नीचे जाते हुए शुक्र तत्व को ऊर्ध्व गमन कर देता है, ऊपर की ओर ले जाता है, उसके जो काम वासना है वो नष्ट हो जाती हैं। और तजे अलंगन, और फिर वह स्त्री का जो आलिंगन होता है, स्त्री का आलिंगन नहीं करता, उसको छोड़ देता है। काट माया, और ये सांसारिक माया उसकी सारी कट जाती हैं, माया से रहित हो जाता है, माया उसे व्याप्ति नहीं है। जब ऐसा कोई साधक कर लेता है तो वह उसकी जो स्थिति है वह बहुत उच्च हो जाती है। तो ताका उसका विष्णु भी पैरों का, उसके पैरों का विष्णु भी पखारन करते हैं, विष्णु भी उसके पैरों को धोते हैं, यानी भगवान से भी ऐसा साधक ऊपर हो जाता है। यानी वह विष्णु जिनके श्री चरणों से गंगा प्रवाहित हुई थी, गंगा निकली थी, वे विष्णु भी ऐसे योगी के चरणों को धोते हैं, पखारते हैं। किसके चरणों को? जो अपने वीर को नीचे जाते हुए वीर को ऊर्ध्वगमित कर देता है और जिसकी सारी काम वासनाएं नष्ट हो जाती हैं। और वह स्त्री का आलिंगन करना यानी स्त्री के प्रति प्रति विरक्त हो जाता है। काटे माया, उसकी सारी माया बंधन कट जाते हैं, उसे सांसारिक माया मोह नहीं व्यापते। ऐसा जो योगी कर लेता है, उस योगी के विष्णु भी चरणों को धोते हैं, उसके चरणों को पखारते हैं। यानी योगी की बहुत महत्व प्रदान किया गया है यहाँ पर योग साधना को। भरिया ते थीरम झल झलंत आधा, सिधें सिद्ध मिल्यारे अवधू बोलिया अरो लाधा। लाधा, लाधा माने लाभ, भरिया माने ज्ञान से परिपूर्ण, ज्ञान से भरा या ज्ञान से परिपूर्ण। थीरम माने थिर, स्थिर चित्त। जल जलंत छलकना, आधा माने आधा। सिंधे सिद्ध सिद्ध, दोनों का अर्थ सिद्ध ही है। मिलिया रे अवधू बोलिया अरुलाधा। देखिए यहाँ पर दो प्रकार के व्यक्तियों का उल्लेख करते हुए गोरखनाथ कहते हैं कि भरिया ते, ते माने जो, जो ज्ञान से परिपूर्ण होते हैं, जो व्यक्ति, जो साधक ज्ञान से परिपूर्ण होते हैं, जिनको संपूर्ण ज्ञान होता है, जो ज्ञानवान होते हैं, वे स्थिर चित्त वाले होते हैं। झल झलंत आधा, लेकिन जिन लोगों को अर्ध ज्ञान होता है वे <coughs> उसका दिखावा ज़्यादा करते हैं। अर्ध जल गगरी छलकत जाए, यानी जो पूरा भरा हुआ घड़ा होता है वह घड़ा दिखावा नहीं करता। जो पूर्ण ज्ञान से संपन्न योगी होते हैं वे योगी दिखावा नहीं करते, कम बोलते हैं और उनका ज्ञान है, ज्ञान दूसरे लोगों को लाभ प्रदान करता है। लेकिन जो अल्प ज्ञानी होते हैं, जिनमें कम ज्ञान होता है, वे अपने ज्ञान का दिखावा करते हैं, यानी झल जलंत आधा, आधा अध जल गगरी छलकत जाए, यानी आधे ज्ञान, अपूर्ण ज्ञान वाले वे दिखावा ज़्यादा करते हैं, वे अपने ज्ञान को छलकाते हैं। सिद्ध हे सिद्ध <coughs> मिलिया रे। अब देखिए जो सिद्ध पुरुष होते हैं, सिद्ध पुरुष ऐसे अल्प ज्ञान, अर्ध ज्ञान वाले लोगों से जो बाह्य आडंबर करते हैं उनसे दिखावा नहीं करते, उनसे किसी प्रकार का बातचीत नहीं करते, वार्तालाप नहीं करते। लेकिन सिंधे सिंध मिलिया रे, लेकिन जब सिद्ध से सिद्ध का मिलान होता है तब वे आपस में वार्तालाप करते हैं। सिंधे सिद्ध, सिद्ध से सिद्ध का मिलान होता है तब वे आपस में वार्तालाप करते हैं। रे अवधू, हे अवधू, जब सिद्ध का सिद्ध से मिलान होता है तो वे आपस में वार्तालाप करते हैं। बोलिया यानी वार्तालाप करते हैं। अर लाधा, और परस्पर एक दूसरे को उनकी बातों का, उनकी ज्ञान से युक्त बातों का लाभ होता है। लेकिन जो अर्ध ज्ञान वाले होते हैं, जो अपरिपक्व स्थिति वाले होते हैं, यानी जिनका ज्ञान परिपक्व अवस्था में नहीं होता, वे लोग बातें ज़्यादा करते हैं लेकिन उसमें कोई भी सार तत्व नहीं निकलता। ये यहाँ पर ये कहावत, ये जो लोकोक्ति है, अधजल गगरी छलकत जाए, इसका यहाँ पर प्रयोग हुआ है, अधजल गगरी छलकत जाए।
इस लोकोक्ति का प्रयोग किया गया है। एक बार दोबारा से देखें। भरियाते धीरम, यानी जो ज्ञान से भरे हुए, जो ज्ञान से परिपूर्ण हैं, वे स्थिर चित्त वाले होते हैं, धीर और स्थिर चित्त वाले होते हैं, धैर्यशील होते हैं। झल झलंत आधा, और जिनके पास में आधा अधूरा ज्ञान होता है वे उसको छलकाते हैं, यानी उसका दिखावा करते हैं। सिद्धे सिद्ध मिलियारे, और जो <coughs> सिद्ध से जब सिद्ध का मिलान होता है, पूर्ण ज्ञानी पुरुष से जब दूसरा कोई पूर्ण ज्ञानी पुरुष मिलता है, तो हे अवधू, वे बोलते हैं, आपस में वार्तालाप करते हैं, अरुलाधा, और उसका दोनों को लाभ होता है। लेकिन जो अर्ध जल अर्ध ज्ञान वाले होते हैं, अपरिपक्व ज्ञान वाले होते हैं, उनसे कोई भी सिद्ध बात नहीं करता। यानी यहाँ पर पूर्ण ज्ञान योगी की जो पूर्ण ज्ञान की अवस्था है, उस ज्ञान की अवस्था को श्रेष्ठ बताया गया है। <coughs> स्वामी बन संडे जाऊं तो सुध्या व्यापै, नगरी जाऊं त माया, भर भर साऊं तब बिंद व्यापै, क्यों सीझत जल व्यंद की काया। तो यहाँ पर गोरखनाथ कह रहे हैं कि जो एक साधक है, साधक साधना करता है तो साधना में अनेक प्रकार के कष्ट आते हैं, अनेक प्रकार के कष्ट, और उस परम ब्रह्म से साक्षात्कार करना कोई हंसी ठट्टा नहीं है, इसे तो बिरले योगी ही कर पाते हैं। और ये जो साधना का मार्ग है, साधना का मार्ग अत्यंत दुर्गम है, अत्यंत कठिन है। तो उसकी तरफ इशारा करते हुए यहाँ पर गोरखनाथ कहते हैं कि स्वामी बन संड, बन संड माने खंड, जाऊं तो सुध्या, सुधा माने क्षुधा भूख, व्यापै माने व्यथित करती है, व्यापती है, नगरी, नगरी माने नगर, त माया, <coughs> त माने तो, भर भर साव, साव माने खाऊं, तो बिंद, बिंद माने शुक्र वीर्य, क्यों सीझत जल व्यंद, जल व्यंद जल की बूंद, जल बूंद यानी इसका जो अर्थ है <coughs> वह शुक्राणु से है। सीझत माने सिद्धि प्राप्त करना, समत्व की स्थिति प्राप्त करना, समत्व की स्थिति प्राप्त करना। देखिए सीजत, सीजत का मतलब जैसे हम आलू उबालते हैं तो कहते हैं कि, या सब्जी उबालते हैं तो सब्जी सीज गई यानी पक गई, तो उसका अर्थ पकने से है। और यहाँ पर जो <coughs> उसका लक्षणार्थ लिया गया है वो सिद्धि प्राप्त करने से है, यानी समत्व की स्थिति प्राप्त करने से है। जहाँ पर जो योगी है वह सुख दुख से परे हो जाता है, सत असत से परे हो जाता है, वो स्थिति। देखिए तो यहाँ पर गोरखनाथ कहते हैं कि हे स्वामी, यदि मैं बनखंड जाऊं तो क्षुधा व्याप है, मुझे भूख लगती है, भूख परेशान करती है, क्योंकि बनखंड में वहाँ पर आ, खाने का उस प्रकार का प्रबंध नहीं होता जिस प्रकार गांव या नगरों में प्रबंध होता है। तो हे स्वामी, अगर मैं बनखंड जाता हूँ तो मुझे क्षुधा परेशान करती है, व्यापती है, नगरी जाऊँ तो माया। लेकिन जब लोगों, जहाँ लोग रहते हैं उस नगर में या गांव में जाता हूँ <coughs> तो माया में लिप्त हो जाता हूँ, अनेक प्रकार के वहाँ पर मुझे बंधन हैं जो फंसा लेते हैं, जिनके प्रति मेरी आसक्ति हो जाती है, यानी स्त्री पुरुषों के प्रति आकर्षण हो जाता है। अनेक प्रकार के जो पकवान हैं, भोजन हैं, उसके प्रति जिह्वा आकर्षित हो जाती है। तो नगरी जाऊं तो माया, तो नगरी में जाने पर मुझे माया व्याप्त करती है। भरे भर खाऊं तो बिंद व्याप है, और जब खूब ठूस ठूस करके खाता हूँ, भर भर खाता हूँ तो, तो बिंद व्याप है, तो उससे खाने से खून पैदा होता है और खून से मज्जा, हड्डी, मज्जा और फिर वीर बनता है। तो जब शरीर में वीर बनने लगता है, ज़्यादा खाने से ज़्यादा वीर बनेगा, और जब वीर बनेगा, शुक्र बनेगा, तो फिर काम वासना उत्पन्न होती है, यानी व्यक्ति की जो कामेंद्रियां हैं, कामेंद्रियां जागृत हो जाती हैं, वे उसे व्यथित करती हैं। क्यों सीजत जल व्यंद की काया, अरे ये जो शरीर है ये तो शुक्राणु से युक्त शरीर है, ये शरीर <coughs> कैसे सिद्धि को प्राप्त कर सकता है, कैसे समत्व की स्थिति को प्राप्त कर सकता है? यानी इस शरीर के द्वारा जिसमें शुक्राणु मौजूद है उसके द्वारा सिद्धा यानी योगी की जो सिद्धि की अवस्था है, उस सिद्धा सिद्धि की जो अवस्था है उसे प्राप्त करना बड़ा ही दुर्लभ है, दुष्कर है, कठिन है। यहाँ पर क्यों सीजत जल व्यंत की माया, फिर इस जल बूंद से यानी शुक्राणु से युक्त यह शरीर कैसे साधना कर पाएगा, यानी काकु वक्रोक्ति अलंकार है, यानी संभव नहीं है।
लेकिन इसको कौन कर लेता है? इसको कोई बिरला योगी है, बिरला योगी ही कर पाते हैं। ये इसका भाव है। भर भर खाऊं, यहाँ पर पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार है, एक ही शब्द उसी अर्थ में आ रहा है, पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार है। और पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार शब्दालंकारों के अंतर्गत आता है। जैसे कि हमने देखा था पुनरुक्ति प्रकाश, पुनरुक्त पदाभास, यमक, वीप्सा, अनुप्रास, वक्रोक्ति, ये अलंकार शब्दालंकार के अंतर्गत आते हैं। तो आगे चलें देखें। थोड़ा बोले थोड़ा साय, तिस घट पवना रहे समाय, गगन मंडल में अनहद बाजे, पेंड पड़े तो शतगुर लाजे। <coughs> यहाँ पर देखिए गोरखनाथ कह रहे हैं कि व्यक्ति को अति का वर्जन करना चाहिए, अति सर्वत्र वर्जित वाली बात है। तो यहाँ पर गोरखनाथ कहते हैं कि योगी का जीवन है, योगी का जीवन बड़ा कठिन होता है, उसे अपने शरीर की साधना के लिए काफ़ी त्याग करना पड़ता है। तो इसमें अति का वर्जन की तरफ इशारा किया गया है कि अति का भलान बोलना अति की भलीन चुप, और अति का भलान बरसना अति की भलीन धूप। तो थोड़ा बोले, जो योगी है व्यक्ति को थोड़ा बोलना चाहिए, थोड़ा साय, साय माने खा, खा खाना, तिस माने उस, घट माने शरीर, पवना माने पवन। जो थोड़ा बोलता है, थोड़ा खाता है, उस शरीर में पवन समाहित होता है। गगन मंडल में अनहद बाजे, पिंड पड़े तो शतगुर लाजे। और ऐसा जो योगी होता है, जो कम बोलता है, कम खाता है, और जिसके शरीर में <coughs> पवन का वास होता है, पवन समा जाता है, समाहित होता है, वह आकाश मंडल में अपनी नाड़ी को जागृत करके वह गगन मंडल यानी आकाश मंडल में जो सहस्त्रार चक्र है, जो ब्रह्मरंध्र है, ब्रह्मरंध्र की स्थिति को प्राप्त कर लेता है और वहाँ पे जो अनहद <coughs> संगीत बजता रहता है उसकी ध्वनि को वह सुनता है और इस प्रकार वह साधक उस परम ब्रह्म से साक्षात्कार कर लेता है और अमृत की स्थिति यानी परमात्मा में और आत्मा में कोई भेद नहीं रह जाता, साधक और परमात्मा के बीच में कोई भेद नहीं रह जाता, वह परम तत्व हो जाता है, वह ईश्वर हो जाता है और यही अमृत की स्थिति है। जब ऐसी अमृत की स्थिति को साधक योगी <coughs> योग के द्वारा कर लेता है तो फिर पिंड पड़े तो सतगुर लाजे, फिर भी वह शरीर जो अमर होने की क्षमता रखता है, पिंड माने कहते हैं शरीर को, पड़े तो, पड़े तो माने यदि शरीर नष्ट हो जाता है तो सतगुरु को लिए ये लज्जा की बात है। कहने का अर्थ ये है कि यहाँ पर गोरखनाथ ये कहना चाह रहे हैं कि जो योगी है, योग के द्वारा वह परम ब्रह्म से साक्षात्कार कर सकता है, और जब साक्षात्कार कर सकता है तो वो क्यों नहीं करता, और फिर ये जो शरीर है, ये शरीर अमर नहीं बना पाता, वह शरीर फिर नष्ट हो जाता है। तो ये उस साधक के लिए तो लज्जा की बात है ही, साथ ही उसका जो गुरु है, क्योंकि गुरु के ज्ञान के बिना योगी साधना मार्ग में प्रवृत्त नहीं हो सकता, उसे ईश्वर की प्राप्ति नहीं हो सकती, परम ब्रह्म से साक्षात्कार नहीं हो सकता। इसलिए यहाँ पर गुरु गोरखनाथ कह रहे हैं कि वह योगी जो उसका शरीर पड़े तो, यानी उसका शरीर नष्ट होता है, तो यह उस योगी के लिए तो लज्जा की बात है ही है, लेकिन सतगुरु लाजय उसके गुरु के लिए भी बड़ी लज्जा की बात है। दोबारा देखें, थोड़ा बोले थोड़ा साय तिस घट पवना रह समय। जो योगी साधक है वह कम बोलता है, कम खाता है, तिस घट पवना रह समय, उसके घट रूपी शरीर में पवन का वास होता है। तो देखिए यहाँ पर जो घट है वो शरीर के लिए आया है, तो इसमें आप देख सकते हैं रूप का अतिशयोक्ति अलंकार है, रूप का अतिशयोक्ति, जहां पर उपमान के कथन से ही उपमे की बात कह दी जाए, रूप का अतिशयोक्ति अलंकार होता है। गगन मंडल में अनाहद बाजे, और ऐसा जो साधक है <coughs> वह आकाश मंडल में एक अनहद नाद की ध्वनि को सुनता है। जहाँ अनहद बाजे, अनहद का बाजा बजता है, उसको वह सुनता है। कौन? जो कम बोलता है, कम खाता है, और जिसने शरीर में जो पवन है यानी प्राणायाम, उसने प्राणायाम के द्वारा अपने शरीर की साधना कर ली है, वह गगन मंडल में अनहद नाद को सुनता है। और फिर भी पिंड पड़े तो यदि उसका शरीर गिरता है या नष्ट होता है तो यह उसके लिए तो लज्जा की बात है ही है, उसके गुरु के लिए भी लज्जा की बात है। यानी योगी का जो परम कर्तव्य है वह आत्म साक्षात्कार करना है, और इस जीवन के रहते हुए जो आत्म साक्षात्कार करने में विफल होता है, यानी उसका जो शरीर है, शरीर कलुषित हो जाता है, वह बड़ी लज्जा की बात है। अवधु आहार तोड़ो निद्रा मोड़ो कबहु न होएगा रोगी, छठे छह मासे काया पलटबा ज्यों को को बिरला जोगी।
यहाँ पर कहते हैं कि हे अवधू, हे योगियों, आहार तोड़ो। गोरखनाथ कहते हैं कि हे अवधू, हे योगियों, हे साधको, आहार तोड़ो, यानी जो आहार है, भोजन है, उस भोजन को छोड़ो, यानी अल्पाहार करो। निद्रा मोड़ो, यानी निद्रा को अपने पर वशीभूत मत होने दो, निद्रा के गुलाम मत बनो, यानी निद्रा को नष्ट करो। कबौन होएगा रोगी, जो ऐसा करेगा। छठे छह मास काया पलटवा, और छठे छमारे यानी छह मास, छह मास में यानी साल में दो बार जो काया पलटवा, यानी अपने कायाकल्प, काया पलटवा का अर्थ है कायाकल्प करना। कायाकल्प का मतलब ये होता है मित्रों कि जो शरीर है, शरीर छित जल पावक गगन समीरा, पंच तत्व में बना शरीरा। तो ये जो शरीर है, क्षिति जल पावक गगन और समीर, इसमें पांच तत्वों से ये भौतिक शरीर निर्मित है। <coughs> और अधिक इस शरीर से आ, जब हम असंयमी हो जाते हैं तो फिर इस शरीर में अनेक रोग इस शरीर को ग्रसित कर लेते हैं। यानी उसमें जो पांच तत्व हैं, पांच तत्वों का जो संतुलन होता है, जब संतुलन में रहते हैं तो जो साधक है, व्यक्ति है, वह व्यक्ति निरोग होता है। लेकिन जब असंतुलन की स्थिति हो जाती है तो उस स्थिति में रोग पैदा हो जाते हैं। तो उस साधक को कायाकल्प करते रहना चाहिए, छः छः महीने में कायाकल्प करते रहना चाहिए। कायाकल्प का मतलब वात, पित्त और कफ है, तो इसमें से जो संतुलन है या फिर शरीर की जो पंच भौतिक तत्व हैं, उन तत्वों का जो संतुलन बिगड़ जाता है, तो जिस तत्व की मात्रा ज़्यादा हो जाती है उस तत्व का निष्कासन करना, और जिस तत्व की कमी है उस तत्व को योग की विधियों से उसे समत्व की स्थिति में लेकर के आना, आनुपातिक स्थिति में लेकर के आना कायाकल्प है। तो यहाँ पर उसी को का उल्लेख करते हुए गोरखनाथ कहते हैं कि अवधू आहार तोड़ो, हे अवधू, हे योगियों, आहार को तोड़ो, यानी अल्पाहार करो, निद्रा मोड़ो, निद्रा को कम करो, निद्रा को अपने पर वशीभूत मत होने दो, और छठे छमारे छह महीने में इस शरीर का कायाकल्प करो। यदि ऐसा करोगे तो कबो न होगा होएगा रोगी। तो हे योगी, हे अवधू, तू कभी भी रोगी नहीं हो सकता। ज्यों को यानी इसको, ज्यों को माने इसको, को बिरला, को माने कोई, बिजोगी माने योगी, जोगी।
अब इस कार्य को <coughs> जीव को मानी इस कार्य को कोई कोई बिरला योगी ही कर पाता है, हर किसी के बस की बात नहीं है, यानी साधना का मार्ग बड़ा कठिन है। आगे देखें, अत आहार यंद्री बल करे, नास ज्ञान मैथुन चित धरे। यहां पर देखिए अति है, अति सर्वत्र वर्जित, यानी अधिक आहार करने का निषेध किया गया है। यहां पर गोरखनाथ कहते हैं कि अति आहार, आहार माने भोजन, इंद्री माने इंद्रियां, इंद्री, बल करे, नाश है ज्ञान, नाश माने नष्ट होना, ज्ञान मैथुन, चित्त, चित्त माने चित्त में, धरे माने धारण करना, व्यापे निद्रा, निद्रा माने निद्रा नींद, झंपे, झंपे माने ढकना, काल कबलित होना, ताके हृदय सदा जंजाल। देखिए यहाँ पर कहने का मतलब ये है कि जो व्यक्ति अधिक भोजन करता है, यानी संयमी व्यक्ति नहीं है, जिस जो संयम नहीं कर पाता है, उस व्यक्ति को संबोधित करते हुए गोरखनाथ कहते हैं कि अति आहार इंद्रिय बल करे, कि ज़्यादा अत्यधिक आहार करने से इंद्रियां बलवती होती हैं, यानी अत्यधिक आहार इंद्रियों को बलवती करता है, बलवान करता है। कहने का मतलब ये हुआ कि जब हम जितना हमें भोजन चाहिए, हमारी जो रचना है, रचना किसी भी चीज़ के प्रति जो भोज्य पदार्थ हैं उनके प्रति आकर्षित होती है और हम ठूंस ठूंस करके खाते चले जाते हैं, संयम नहीं रख पाते, तो इस शरीर में जो खान पान होता है उस खान पान से फिर आ, वही आ, रस बनता है, रस से मज्जा, हड्डी, खून और फिर वीर्य की उत्पत्ति होती है, शुक्राणु की उत्पत्ति होती है। अब देखिए जब शुक्राणु की उत्पत्ति हो जाती है तो ये जो शरीर की जो इंद्रियां हैं, चाहे वो कर्मेंद्रियां हों चाहे वो ज्ञानेंद्रियां हों, उन ज्ञानेंद्रियों को पूरा पोषण मिल जाता है और फिर वे अपना अपना कार्य करने में प्रवृत्त हो जाती हैं और ये योगी के लिए अच्छी स्थिति नहीं है। तो योगी को यहाँ पर संबोधित करते हुए गोरखनाथ कहते हैं कि अत्याहार अत्याहार करने से इंद्रियों इंद्रियां बलवान हो जाती हैं और जिससे ज्ञान नष्ट हो जाता है। मैथुन चित्त धरे, और इंद्रियों के बलवान होने से जो चित्त है, मन मन मैथुन की तरफ ध्यान रखता है, यानी चित्त में मैथुन की बातें की तरफ चित्त आकर्षित होता है। चित्त धरे मैथुन, यानी चित्त में आ, मैथुन आ, की तरफ जो कामाशक्ति है, कामाशक्ति की तरफ जो चित्त है वो आकर्षित होता है। व्यापे निद्रा, और अत्यधिक निद्रा आती है, ज़्यादा भोजन करने से निद्रा भी आती है तो उसको नींद भी परेशान करती है। झंपे काल, और उसको जो काल है काल ढक लेता है, यानी वह व्यक्ति जल्दी ही काल कबलित होता है। ताके हृदय सदा जंजाल, और ऐसे व्यक्ति के जो व्यक्ति ज़्यादा आहार करता है उस व्यक्ति के हृदय में सदा जंजाल यानी दुख रहते हैं, वह दुखों में दुखों से घिरा हुआ रहता है। जंजाल माने सांसारिक कष्ट, वह व्यक्ति सांसारिक कष्टों से घिरा हुआ रहता है, ये कहा गया है। यानी अत्यधिक आहार करने को वर्जित बताया गया है यहाँ पर। आगे देखें, अमरा निर्मल पाप न पुण्य सतरज विवर्जित शून्य, सोहम हंसा सुमरे शब्द तेह परमारथ अनंत सिद्ध। अमरा निर्मल पापन पुण्य सतरज विवर्जित शून्य, यानी जो साधक सतरज, देखिए सत रज तम तीन गुण होते हैं। जो साधक शून्य, शून्य माने शून्य, आकाश मंडल, ब्रह्मरंध्र, जो व्यक्ति, जो साधक कुंडलिनी को जागृत करके शून्य अवस्था की स्थिति को प्राप्त कर लेता है और सत रज विवर्जित, जो सत रज और तम तीनों को विवर्जित कर देता है, विवर्जित माने उससे रहित हो जाता है, नष्ट कर देता है, उसके प्रति आसक्ति नहीं रहती, सत रज और तम से परे हो जाता है। देखिए दोबारा, शून्य यानी जो साधक आकाश मंडल कुंडलिनी को जागृत करके आकाश मंडल में जो ब्रह्मरंध्र है, ब्रह्मरंध्र की स्थिति को प्राप्त कर लेता है और सत रज तम से विवर्जित हो जाता है, सत रज तम के प्रति उसकी आसक्ति नहीं रहती है, उससे रहित सत रज तम तीनों गुणों से रहित हो जाता है। जो पाप न पुण्य, जिसके हृदय में न पाप है न पुण्य है, यानी पाप और पुण्य से रहित हो जाता है, जो अमर होता है, जिसका चित्त निर्मल होता है, सोहम हंसा सुमरे शब्द, और जो सोहम हंसा जैसे वाणी का स्मरण करता है, तेह परमार्थ अनंत से सिद्ध, उसे परमार्थ की प्राप्ति होती है और अनंत सिद्धि की प्राप्ति होती है। वह परमार्थ के मार्ग पर चलते हुए अनंत सिद्धि को प्राप्त करता है। तो देखिए इसका ये अर्थ है। दोबारा से देखें, यहाँ पर जो योगी है आ, उस योगी के महत्व को प्रतिपादित करते हुए यहाँ पर गोरखनाथ कहते हैं कि जो योगी साधना के द्वारा शून्य मंडल में कुंडलिनी को स्थापित कर लेता है, सतरज विवर्जित यानी सतरज और तम को विवर्जित कर देता है, उससे रहित हो जाता है, तिर जो तीन गुण हैं तीनों गुणों से परे हो जाता है, पाप और पुण्य से रहित हो जाता है, जिसका शरीर आत्मा निर्मल हो जाती है, जो अमर हो जाता है। देखिए जब शून्य आ, आ, जो ब्रह्मरंध्र है, ब्रह्मरंध्र में जब साधक की स्थिति हो जाती है तो आत्म साक्षात्कार हो जाता है, उसे ही अमृत कहा गया है। तो ऐसा जो अमृत की स्थिति है। और सोहम हंसा सुमरे शब्द, और जो सोहम हंसा जैसे शब्द का स्मरण करता है, तेह परमार्थ अनंत सिद्ध, उसे परमार्थ के रास्ते पर चलते हुए अनंत सिद्धि की प्राप्ति होती है। और यही योगी का चरम लक्ष्य है, अंतिम लक्ष्य है। तो मित्रों इस प्रकार से ये हमने आ, कुछ गोरखवाणी की जो शब्दी है, शब्दी को सबसे ज़्यादा प्रामाणिक रचना चौदह रचनाओं में चालीस रचनाओं का उल्लेख किया है पीतम्बर दत्त बर्तवाल ने, जिसमें चौदह रचनाओं को प्रामाणिक माना है। और उसमें फिर भी पूछा जाए कि सबसे ज़्यादा प्रामाणिक रचना कौन सी है, तो सबसे ज़्यादा प्रामाणिक रचना शब्दी को दो बार उल्लेख किया है भूमिका में, और ग्यारहवीं शताब्दी समय माना है गोरखनाथ का पीतम्बर दत्त बर्तवाल ने, आठ सौ पैंतालीस राहुल सांकृत्यायन ने, और तेरहवीं सदी नगेंद्र ने, रामचंद्र शुक्ल ने, राम कुमार वर्मा ने, और नौवीं सदी हजारी प्रसाद द्विवेदी ने। और इसकी जो चौदह रचना है ये परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। और इनमें से ये देखिए मोटा मोटा अर्थ हमने कर लिया है, तो यहाँ से कोई भी अगर पूछा जाता है कि बताइए कि किसके हृदय में सांसारिक कष्ट सदा विद्यमान रहते हैं, तो जो व्यक्ति अत्यंत आहार करता है, तो ऐसे प्रश्न यहाँ पर पूछे जा सकते हैं। और अनंत सिद्धि की प्राप्ति किसे होती है, तो ये इस प्रकार से आप ये बता सकते हैं जब विकल्प मिलते हैं। तो मित्रों आज के लिए इतना ही।